IPL 11 पूर्व आस्ट्रेलियाई बल्लेबाज ने कहा के खेराने सही समय पर लिया यह है फैसला कोलकाता ने 7 अप्रेल से शुरू हो रहे इंडियन प्रीमियर लीके 11 वे संसकरण के लिए घौतम गंभीर की जगे इस बार कार्तिक को नया कप्तान बनाया है गंभीर कोलकाता को दो बार चैंपियन बना चुके हैं लेकिन कोलकता ने इस बार गंभीर को रिटेन नहीं किया इसके बाद दिली डे रडे विल्स ने गंभीर को अपनी टीम में खरीदा और उन्हें अपना कप्तान बनाया है क्याटिक्च ने टीम के अभ्यास सत्र से इतर गुरुवार को सनवादाताओं से कहा करियर के सही समय पर उन्हें टीम की अगुवाई करने का मौका मिला है वह इस से पहले तिलिनाडू के लिए भी कप्तान के रूप में सपल रह चुके हैं यह हमारे लिए बोननस के समान है यह पूछे जाने पर कि कप्तानी के कारण उनकी बल्लेबाजी पर असर पड़ेगा पूर्व आस्ट्रेलिया इबल्लेबाज ने कहा हमारे बीचवे हैं सबसे अनुभवी खिलाडी हैं इसके अलावा प्यूश चावला, विने कुमार और रोबिन उतपा भी हैं हमारा काम उनके उपर से दवाव कम करना है जितना हम कर सकते हैं 35 साल के कार्टिक ने हाल में श्री लंका में हुई त्रिकोनिय सीरीश के फाइनल में बंगलादेश के खिलाफ अंतिन गेंद पर छक्का ज़़कर भारत को सीरीश जिताने में अहम योगदान दिया था क्याटिक को उमीद है कि कार्टिक वैसा ही प्रदर्शन यहां भी दोहर आएंगे क्याटिक ने कहा उमीद है कि वह वैसा ही प्रदर्शन यहां भी दोहर आएंगे जैसा कि उन्होंने हाल में किया है वह IPL के सबसे सक्फल खिलाडियों में से एक हैं और पिछले दसवर शो से IPL खेल रहे हैं उन्होंने कहा कि टीम के कई खिलाडी इस समय शांदार फार्म में चल रहे हैं और ऐसे में अंतिम एकादश का चयन करना थोड़ा मुश्किल होगा कोलकाता की टीम लिखे 11 वे संसकरण के अपने पहले मुकाबले में रविवार को इडन गार्डन्स में रॉयल चालेंजर्स बेंगलोर से भिड़ेगी